जी हाँ दोस्तो फाइनली गूगल पास की रोलाउट हो गया है आपके गूगल एकाउंट के लिए अब यह है क्या और इससे क्या होगा वो हम समझते हैं तो गूगल पास की और कुछ नहीं बलकि आपके PC लॉग इन करने का तरीका है अब चाहे वो Windows Hello Pin हो, Windows Hello Face हो या फिर Windows Hello Fingerprint नमस्कार मैं हुदीप और आपका स्वागत है आपके अपने Tech YouTube चैनल टेक्नो पुरान में जैसे आप अपने Windows या Mac में लॉग इन करते थे using Pin, Fingerprint या By Face अब वही Pin, Fingerprint या Face से अपने Google एकाउंट में लॉग इन कर सकते हैं जी हाँ आपने सही सुना, सेम आपके Windows PC वाला Pin से अब आप अपने Google एकाउंट में भी लॉग इन कर सकते हो इसको सेट करना बहुत ही आसान है, Google अब खुद से प्रॉम्ट कर रहा है पास्वर्ट को सेट करने के लिए Skip passwords for a safer sign in, click let's go अब थोड़ा सा information गूगल पास्वर्ट के बारे में, click get pass keys अब अपने Google एकाउंट का password दें और लॉग इन करें Automatic Windows Security Screen प्रॉम्ट होगा, क्योंकि मेरे laptop में ना तो fingerprint sensor है और ना ही face login इसी लिए मैंने pin set किया है और इसी लिए Windows Hello pin पूछ रहा है, अगर आपके PC में fingerprint या face login है तो Windows भी वह ही पूछेगा, मतलब जो set होगा वह ही पूछेगा, अब मैं अपने Windows का pin देता हूं और यह हो गया set, pass key created, click done, pass keys that you created, अब मैं आप देख सकते हो Windows Hello, created just a minute ago Last used, not yet used अगर pin यूज किया होता, तो कुछ इस प्रकार दिखता चले अब मैं आपको fresh login करके दिखाता हूं, Google account में, using pass keys यह दिया email id, click next और press enter यहाँ आपको select करना है try another way अब use your pass key यह आ गया pin login screen अब मैं अपने Windows वाला चार डिजिट पिन दूँगा और यह हो गया login ओप यह वीडियो आपको पसंद आया होगा मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाबाई यह उलो के लिए टीटार शॉपिक के साथ आपको झाला बाबाई